चुनावी बॉंड से जुड़ी बहुत बड़ी खबर न्यूजेटिन इंडिया पे 15 ता 15 मार्च तक का वक्त सुप्रीम कोट ने दिया था चुनावी बॉंड की जानकारी को साजा करने के Лएक चुनावाय खना ठीक दिन पहले चुनावी बॉंड से जुड़ी तमाम जानकारी आपने वेबसाइट पे जारी कर दी है न्यूजेटिन इंडिया पे इस वक्त की बड़ी खबर दो पार्ट में जो बॉंड है चुनावी बॉंड से जुड़ी जानकारे उसे दो पार्ट में चुनावायोग ने साजा किया है न्यूजेटिन इंडिया आपको एक एक खबर बत चुनावी बॉंड यानि चुनावाग ने जो जानकारी साजा किया उससे आपको नहीं पता चलेगी कि किसका बॉंड कहां गया यानि किसी कंपनी या किसी व्यक्ति ने कोई बॉंड करीदा तो उसका बॉंड किस पार्टी को गया किस पार्टी को उस व्यक्ति या कंपनी ने चुनावी बॉंड दिया यह इस जानकारी से पता नहीं चलेगा लेकिन आपको एक बार पहले बता दे कि चु पर बता रहे हैं डिस्क्लोजर ओफ उलेक्टोरल बॉण चुनाव आज़ ने अपने वेबसाइट पे घंब डिस्क्लोजर ओफ इलेक्टोरल बॉण जिसमें कंट्रिभी और रिपोर्टे सोती है तमाम दलों की उसी में एक हिस्सा एड किया है disclosure of electoral bonds और मुख्य चुनावाय उक्तराजी उकुमा ने जम्मु कस्मीर दौरे के दौरान कहा था कि वो जल्दी इसकी जानकारी साजा करेंगे वक्त पर जानकारी साजा कर दी जाएगी वक्त से एक दिन पहले ही चुनावाय की वेबसाइट पर ये जानकारी है और ह हम न्यू जेट इन इंडिया के कैमरे पर भी आपको एक बार अपने कैमरा परसन विशाल से कहेंगे कि वह यहां की तस्वीरें दिखाए यह देखिए disclosure of electoral bonds details of electoral bonds submitted by SBI पार्ट वन एक और दूसरा है पार्ट टू पार्ट वन में इस बात की जानकारी है 337 पन्नों का पार्ट वन है 426 पन्नों का पार्ट टू है 300 से ज्यादा पन्नों 337 पन्नों आपको बता दे 337 पन्नों का पहला हिस्सा है और 426 पन्नों का दूसरा हिस्सा पहले हिस्से में इस बात की जानकारी दी गई है कि किस व्यक्ति किस कंपनी किस संस्था ने कितने के बॉंड खरीदे ये जानकारी 337 पन्नों वाले पहले हिस्से में दूसरे हिस्से में यानि 427 पन्नों वाले हिस्से में इस बात का जिक्र है कि किस पार्टी को कितना चुनावी बॉंड मिला वो भी अलग-अलग है कई पन्नों में है कि उसको जोड चुनावाय की कर दिया है SBI की तरफ से जो साजा किया गया था लेकिन ये पता करना मुश्किल है कि किसका खरीदा हुआ बॉंड यानि किस व्यक्ति या किस कंपनी ने किस पार्टी के लिए बॉंड खरीदा था या किस पार्टी को दिया इस बात की जानकारी इन दोनों हिस्सों से नहीं मिल लेगे न्यूजेट इन इंडिया के दर्सकों को बता दे कि आकिर चुनावी बॉंड का मसला आया करें दरसल 15 फरवरी को चुनाव एक शिकायत पे सुप्रीम कोट ने चुनावी बॉंड योजना को सरकार यानि मौजूदा सरकार ने चुनावी बॉंड योजना की को लाग जारी दी थे उसमें ये भी कहा था कि 22,000 से ज्यादा चुनावी बॉंड खरीदे गए जिसमें से ज्यादा तर चुनावी बॉंड इंकैस्ट करा लिए गये थे लेकिन 15 फरवरी को जब सुप्रीम कोट ने चुनावी बॉंड को रद किया इस योजना को रद किया तब सुप् सुप्रीम कोट के दरवाजे खट खटाती है उन सुप्रीम कोट से वक्त मांगा जाता है स्बी तरफ से की 30 जून तक का वक्त दिया जा लेकिन सुप्रीम कोट ने इस याचिका को खारिज कर दिया और आदेश दिया कि आप 12 मार्च तक चुनावी बॉंड से जुड़े डि इस भी ने चुनावाएग को सारे डिटेल 12 मार्च को मुहया कराया और मुहया कराने के बाद 15 मार्च तक चुनावाएग को यह तमाम डिटेल अपने वेबसाइट पे साजा करने थे लेकिन एक दिन पहले ही चुनावाएग ने इन तमाम डिटेल को साजा कर दिया न्यू ज 2019 से 15 हरवरी दोहजार चौबीस तक 22,217 चुनावी बंड चुनावी बंड खरीदे गए थे व्यक्तियोंने खरीदे थे संश्टाओं ने खरीदे थे संगठनोंने खरीदे थे टरस्ट ने खरीदे थे इन में से 22,030 को kit kara लिया गया था यानि जिन्हों उन्होंने खरीदे थे उन्होंने पार्टियों को सौप दिया था और पार्टियोंने बैंक के जरीए इसे इनकैस करा लिया था लेकिन इससे क्या पार जो जानकारी महतोपुन थी वह जानकारी क्या सामने आई है एक महतोपुन जानकारी ये थी कि किसने किस पार्टी के लिए खरीदा क्या वो जानकारी वोटरों तक पहुंच रही है क्योंकि जब राजनीतिक दलों को चंदा मिलता है तो मर्दाताओं को भी उसकी जानकारी मिलनी चाहिए अभी जो आकड़े जारी किये गए हैं उससे इस बात का पता लगाना मुश्किल है क्योंकि चुनावी बॉंड आठ लगाना मुश्किल है कि जिसने खरीदा उसका चुनावी बॉंड किस पार्टी को गिया है यादि वो जानकारी अभी भी नहीं मिल सकी है एसपे ने डेटा दे दिया है फिस से दे दिये हैं इन दोनों हिस्सों से पता नहीं चलता है यही खास बात है लेकिन आपको अगर इस पूरे फाइल का डिटेल्स निकालेंगे तो आपको यह जरूर पता चल जाएगा कि एक पार्टी को कितने एलेक्टोरल बॉंड्स के हाला कि राजनीतिक दलों ने अपनी रिपोर्ट में पी गई इस दौरान 2019 के बाद 2024 तक उसमें इस बात का जिक्र आया है कि आखिर कितने चुनावी बॉंड्स से किस पार्टी को कितना चंदा मिला वह साल दर साल जानकारी सामने आई है लेकिन यह जानकारी अभी भी पता नहीं चल पाई है कि आखिर किस व्यक्तिया किस इस वक्ति बड़ी खबर को कि लोगसभा चुनावी की घोसना कभी भी हो सकती है चुनाव आयूग पे तमाम देश की पूरे देश की नजर है क्योंकि आज दोनों दोनों चुनावायुक्तों के नियुक्ति हुए अभी हाल के दिनों में ही अरून गोयल जो कि दोने अपना इस्तिफा दिया था उसके पहले चुनावायुक्त अनूप चन पांडे का कारिकाल खत्म हुआ तो आज की तारीक में चुनाव आयोग में एक सदस से मौजूद है मुख्य चुनावायुक्त राजिव कुमार लेकिन दोनों नए नियुक्त चुनावायुक्त क अगर नियुजेट इन इंडिया आपको इस वक्त बड़ी खबर बता रहा है लगतार चुनाव से जुड़ी खबरें हम आपको देते रहते हैं कि क्या कुछ हो रहा है इलेक्टोरल बॉंड से जुड़ी जानकारे भी चाहे इस भी आई की बात करें या सुप्रीम कोट के प जानकारी के खिलाप है सुप्रीम कोट ने जब 15 फरवरी को इस योजना को खत्म किया इसे असंवैधानिक करार दिया उसके बाद स्बी आई को जब आदेश दिया कि आप पूरी जानकारी मुहया कराई है हलाकि स्बी चाहता था कि 30 जुन तक का वक्त दिया लेकिन सुप्र किसको गिया यह पता लगाना मौजूदा जो जानकारी साजा की गई है उससे पता लगाना और संभव है आपको पता नहीं चल पाएगा लेकिन न्यूजटिन इंडिया के दर्सकों को बता दे जो यह बात नहीं समझ पा रहे हैं दरसल चुनावी बॉंड जो है 29 29 ब्रांच था क्योंकि गोपनिय रखनी थी जानकारी इसलिए SBI ने भी उनकी जानकारी को बहुत एक जगह रखने की कोई कोई कोशिस नहीं की थी लेकिन अब वह जानकारी आने वाले दिनों में सामने आ सकते 30 जुन का वक्त SBI की तरफ से इसलिए मांगा गया था कि वह जानकारी भी मिल सके लेकिन अभी ये पता लगाना मुश्किल आपको एक उदाहरन के जरिए बताना चाहेंगे कि कैसे यहां खरीदने वालों की जानकारी है कि जिन्होंने इलेक्टोरल बॉंड खरीदा ये भी पता है कि किस राजनीतिक दौल को कितने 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 पैसे का इलेक्टोरल उसको इनकैश कराती है उसे एक करोड ओपया तो मिल गया लेकिन अभी जानकारी दी गई है वो यही जानकारी दी गई है कि किस ने खरीदा अगर आपने खरीदा तो आपकी जानकारी है और किस पार्टी ने उस Electoral Bond को अलग-अलग समय में इनकैस कराए इसकी जानकारी है दूसरे फैल में लेकिन ये पता लगाना मुश्किल है कि किसका पैसा यानि आपका पैसा किस पा कि को दिया था लेकिन चुनाव य वेब साउट पे चुनावी ब onaज से जुड़े जो दो फाइल है-दो पाथ है उसमें यह तो जरूर है कि किस ने खरीदा किस पाटी को कितना गया लेकिन यह बताना मुश्किल है कि इसने किसके लिए खरीदा या किसका पैसा किस पाटी के खाते में गया है